महराश्ट की सियासत में शैमात का खेल लगातार चल रहा है आज का दिन काफी एहम माना जा रहा है एक तरफ उद्धव ठाकरे मंधन के लिए खुद उतर रहे हैं तो दूसरी तरफ बीजेपी भी एक्टिव हो गई है इस बीज शिवसेना के बागी विधायकों के साथ असम में जमें एकनाच शिंदे ने 38 विधायकों का समर्थन पत्र जारी कर दिया है उनके एक समर्थक विधायक ने नई शिवसेना बनाए जाने का भी दबाव किया है और इस खबर पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं अश्वनी पांडे और ग्वाहती से जुड़ रहे हैं सोमित सेन गुपता तो सबसे पहले हम बात करेंगे अश्वनी पांडे से, अश्वनी ये बताईए कि जिस तरह से हम देख रहे हैं कि लगातार घटना करम बदलता जा रहा है, लगातार ये जो सियासी ड्रामा है एक नया मोड लेता जा रहा है, महरास्ट में अभी क्या चल रहा है, शिवसेना के सरकार कारणी ये उसे संबोधित कर रहे हैं, क्योंकि इस वक्त उधो ठाकरे और उधो ठाकरे की सिवसेना दो मूर्चों पर लड़ रही है, पहला मूर्चा ये है कि सरकार को कैसे बचाया जाए, और दूसरा मूर्चा है कि पार्टी को कैसे बचाया जाए, लेकिन सबसे ज बात को ध्यान में रखते हुए सबसे ज़्यादा जरूरी जो है इस वक्त उधो ठाकरे की तरफ जो सोच रहे हैं कि पार्टी को एक जूट किया जासे के पार्टी नहीं तूटे इसका पूरा संग्यान ले रहे हैं लगातार बैठक हो रही है कल हमने देखा कि पहले विभाग इठकरे बिरला मातोश्री में जो सिफशना के तमाम कारिकरता है उन्हें समोधित करेंगे यानि कि पार्टी कैडर को मजबूत रखने की पूरी कोशिश की जारी है चुकि हमने देखा थाना में ऐसे कई कॉर्परेटर सामने आए जो एकनाशिंदे के साथ जा रहे हैं इसक संग्यान लिया जारा है चुकि सरकारी अगर सरकार बरनाने की जहां तक बात करें तो यहां पर बड़ी संख्या में विधायक तूट चुके हैं अब पार्टी को बचाने की प्रात्मिक्ता फिलाल दी जारी उद्व ठाकरे की तरफ से पार्टी को बचाने की प्रात्मिक्त जारी है सोमित के पास चलते हैं सोमित एक तरफ उद्धव ठाकरे का खेमा और दूसरी तरफ एकनाच शिंदे का खेमा उद्धव के खेमे के हाला तो आपने सुने जिस तरह सेशोनी पांडे ने बताया लेकिन हम देख रहे हैं कि गुवाहाटी में भी एकनाच शिंदे बार- की विधायक है उनके साथ एक बैठक में शामिल हुए है और यह बैठक के इस बैठक में ही जो फाइनल स्ट्राटीजी है उसको शेप दिया जाएगा रणीती को आगे कैसे इंप्लिमेंट किया जाएगा एक्जिक्यूट किया जाएगा यह इस पर चर्चा होगी और चार ब पूरी जो यह जो इधर से उधर से जो सुनने में आ रही है उस पर पूरी क्लारिटी आ जाएगी हम आपको बताजे कि यहां पर पता चल रहा है सुत्रों के हवाले से कि यह जो गुट है यह अपने खुद को शिवशेना ही कहते है लेकिन शिवशेना बाला साहब ठाकरे ग क्या करना चाहते है कि आप गिदान सवा के फ्लोर तक पहुंचेंगे पहुंचके वहाँ पर नो कॉन्फिरेंस मोशन लाएंगे फिर अभी जो बताया जा रहा है कि पार्टी को कैसे टूटने से बचाया जाए इस पर उनकी क्या प्रतिक्तिया रहेगी यह बस चार बजे ही और से प्रेस कांफरेंस की जाएगी तब काफी कुछ रुक साफ हो जाएगा अश्वनी एक सवाल और आपसे यह बनता है कि इधर भी हम देखे अगर महराश्ट में तो न्सीपी में शरत पवार लगातार मीटिंगे कर रहे हैं बीजेपी भी लगातार मीटिंगे कर रही है कॉंग्रेस के धड़े में क्या कुछ चल रहा है उसको जड़ा एक बार विस्तार से पताए कि जो बाकी पार्टियां हैं वो क्या कर रही है उनकी रणनीती क्या दिख रही है इस समय कॉंग्रेस के नेता और कैबिनेट मंतरी उनके घर पे हूँ और यहाँ पर कुछ दिर पहले ही सभी कॉंग्रेसी नेताओं और जो इस समय महारास सरकार में मंतरी हैं उनके साथ एक बैठक की गई और जो अभी राज़ितिक हालात निर्माण हुए हैं उस पर विचार विमर खास तोर पर जिस तरह से हम देख रहे हैं डेपुटी स्पीकर द्वारा सभी 16 विधायकों को जो नोटिस जारी हुई है आगे चलकर ये मामला कोट में जाएगा जाहिर सी बात है अगर निलंबन किया जाता है विधायकों का तो ये जो टेक्निकालिटीज हैं वो समझने की कोशिश की जारी है कॉंगरेस की तरफ से साफ का जारा है हम फ्लोर टेस्ट के लिए तयार है और हमारे पास संख्या बल है लेकिन सवाल ये है कि संख्या बल दिखाई नहीं दे रहा है सैतिस से विधायकों के हस्ताक्षर के साथ एक तरफ एकनाश शिंदे ने विधान सभा में ग्रूप लीडर के तौर पर खुद को प्रिजेंट किया है इसके अलावा करीब 12 और विधायकों के बाहर रहने की जानकारी है कुल 50 विधायक इस वक्त एकनाशिंदे खेमे में हैं और 170 विधायकों के समर्थन के साथ इस सरकार बनी थी यानि की 50 अगर हम सीधे उसमें से सिवसेना इस सरकार को बचाने की पूरी कोशिश में जुटे हुए हैं लेकिन जो इस्थिती है ऐसे में ये राह इतनी आसान बिल्कुल नहीं दिखाई दे रही है बिल्कुल यानि बाकी पार्टियों की ओर से चाहे वो NCP की बात हो चाहे कॉंगरेस की बात हो प्रयास आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए सोमित रुक करते हैं अगली खबर का जर्मनी के चांसलर ओलाफ शोल्स के निमंतरन पर प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी 26-27 जून को G7 शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए शोल्स अलमाउ जाएंगे सम्मेलन के दौरान यूक्र 28 जून तक विदेश यात्रा पर रहेंगे 26-27 जून को PM मोदी जर्मनी में होने वाले G7 शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेंगे G7 की बैठक में PM मोदी को विशिश तोर पर आमंत्रित किया गया है इंडिया's regular participation at the G7 summits clearly points to increasing acceptance and recognition G7 सम्मु में कैनेडा, फ्रांस, जर्मनी, इटली, ब्रिटिन और अमेरिका शामिन है PM मोदी 28 जून को UAE पहुँचेंगे जहां वो UAE के पूर्व राष्टपती शेक बिन जायद अल नहायन के निधन पर शोक वियक्त करेंगे इसके साथ ही PM मोदी UAE के नए राष्टपती शेक मोहमद बिन जायद अल नहायन से मुलाकात भी करेंगे और अब देखते हैं सब्तेकाट Tech Top 10 Smart Glass हो या Smart Watch, नए Smart Phones हो या नए Laptop Tech Top 10 में मिलेगी आपको Tech की दुन्या की सारी बड़ी खबरे मैं हून यहाँ वशिच और एक बार फिर से आपका स्वागत है Tech Top 10 में चली देखते हैं इस बार Tech की दुन्या में क्या हुआ खास सामसंग ने किया अपना बजट स्मार्टफोन Galaxy F13 इंडिया में लांच 6.6 इंचिस FHD प्लस डिस्प्ले और 6000 एमेच की बैटरी से लेस इस 4G स्मार्टफोन में है दो वेरियंट इसमें ट्रिपल रेर कैमरा सेट अप है जिसमें प्राइमरी लेंस 50 मेगा पिक्सल का है और सा अपड्रागन 870 प्रोसेसर 120 हर्ट्स अमुलेड डिस्प्ले और लिक्वीड कूल 2.0 कूलिंग सिस्टम इसमें 67 वाट का फास्ट चाजिंग सपोर्ट भी अवेलिबल है शाओमी ने लॉंच किया मी स्मार्ट बैंड 7 1.62 इंच अमुलेड डिस्प्ले और 100 वाच फेसे से ल जल्द ही इंडिया में भी हो सकती है अब वाट्साप ग्रूप्स पर बिना अड्मिन हुए भी आप कर सकेंगे लोगों को ग्रूप कॉल में म्यूट इस फीचर से जब भी आप किसी को म्यूट करेंगे तो जिसको आप म्यूट करेंगे उसको नोटिफिकेशन भी जाएगी कि आपने उन्हें म्यूट किया है यह फीचर अंड्रोइड और आइउएस दोनों पर अवेलिबल है अगर आपको लिखने का शौक है तो आपके लिए है खुश खबरी क्योंकि ट्विटर पर जल्द आएगा नोट्स फीचर ट्विटर इस फीचर पर फिलहाल काम कर रहा है इस फीचर से यूजर्स को आप्शिन मिलेगा कि वो लंबे पोस्ट को अपने ट्वीट में एमबेड कर सकें रियल्मी ने किया अपना C-Series का नया स्मार्टफोन C30 लांच इस बजट फोन में है Unisoc T612 प्रोसेसर, 8MP रेर AI कैमरा और 5000 mAh की मैसिब बैटरिंग रियल्मी इंदिया CEO मादफ शेट की मताबिक C30 टेकनोलजी और डिजाइन का अल्टिमेट ब्लेंड है और काफी अफॉर्डिबल भी है एसस ने इंदिया में लॉंच किया अपना डिटाचिबल 2-in-1 गेमिंग टाबलेट एसस ROG Flow Z13 इसमें यूजर्स को मिलेंगे दो टच पैनल ऑप्षिन्स 4K 60Hz और FHD 120Hz और इसका प्राइज है 1,36,990 रियल्मी टेक लाइफ ने लॉंच की अपनी नई स्मार्ट वाच वाच आर 100 इसमें है Bluetooth कॉलिंग फंक्शन और SPO2 सेंसर 1.32 इंच स्क्रीन से लेसी स्मार्ट वाच कमपनी के मताबिक 2 गंटे में 100% तक चार्ज हो सकती है Noise ने लॉंच की अपने पहले स्मार्ट ग्लासेज आई वन इन स्मार्ट ग्लासेज में है motion estimation, motion compensation, mic for calling, magnetic charging और hands free voice control इन स्मार्ट ग्लासेज से यूजर्स को accept या reject कर सकते हैं साथ ही music को भी manage कर सकते हैं टेक्नो ने लॉंच किया इंडिया का पहला 7000 mAh बैटरी वाला स्मार्ट पोन टेक्नो पोवा 3 इसमें है Helio G88 प्रोसेसर जो की gaming lovers के लिए अच्छा option है अगर वो budget में कोई phone ढून रहे हैं तो इसका introductory price है 11,499 तो ये थी टेक के दुन्या की 10 बड़ी खबरें अगले हबते आप से फिस होगी मुलाकात तब तक के लिए आप देखते रहिए Zee Business देश में हर साल 2,00,00 लोगों की किड्नी खराब हो जाती है मगर सिर्फ 10,000 को ही औरगन डोनेट के जरीए किड्नी मिल पाती है 50,000 लोगों को लीवर की जरुरत होती है मगर सिर्फ 1000 का ही ट्रांस्प्लांट हो पाता है इसकी वज़ा अंगदान को लेकर कठिन सरकारी प्रक्रिया भी है मगर अब महरास्ट में औरगन डोनेशन यानि अंगदान की प्रक्रिया आसान हो गई है औरगन डोनेट करने के लिए अब 3 सरकारी अस्पतालों में खास सुविधा दी गई है देश में हर साल करीब एक लाग से अधिक लोगों की मौत केवल इसलिए हो जाती है क्योंकि उन्हें कोई डोनर नहीं मिल पाता कई मामलों में लोग अंगदान करना भी चाते हैं तो जानकारी की कमी के चलते हो नहीं कर पाते ऐसे में महराष्ट में अंगदान को लेकर बड़ी पहल हुई है पहले जहां इसके लिए मुंबई का सेंट जॉर्ज होस्पिटल ही एक लौता सेंटर था जहां अंगदान को लेकर मनजूरी मिलती थी वहाँ अब राज्य में तीन सरकारी अस्पतालों में ये सुविधा दी गई है राज्य सरकार ने इसके लिए साथ सदस्यों वाली तीन कामिटी का गठन किया है इसकी मदद से जेजे होस्पिटल बाइकला, परेल के के एम होस्पिटल और बीजे मेडिकल कॉलेज पूरे में अंगदान को लेकर आविदन किया जा सकता है एक आंकडे के मुताबिक भारत में हर साल ट्रांस्प्लांट के लिए करीब 2,00,000 किडनी, 50,000 हाट और 50,000 लीवर की जरुरत होती है लेकिन 10,000 किडनी और 1,000 लीवर ही ट्रांस्प्लांट के लिए उपलब्ध हो पाते हैं जो कि देश के आबादी के लिहाज से बेहद ही कम है दरसल देश में हर 8 मिनिट में दुर घटना से एक मौत होती है ऐसी मौत में अकसर ब्रेन डेड हो जाता है ऐसी डेट बॉडी से दो आखे, दो किडनी, एक लीवर, दो फेफडे, एक हाट, एक पैंक्रिया और एक आथ दान की जा सकती है इससे कम से कम 8 से 10 लोगों की ओर्गन ट्रांस्प्लांट की जरूरतों को पूरा किया जा सकता है अंग दान दो तरहां के होते हैं एक तो मरने के बाद और दूसरा जीवित रहते हुए कोई जीवित व्यक्ति अपने एक किडनी, एक फेफडा, लीवर का कुछ अंच, पैंक्रियास या आथ का कुछ हिस्सा दान कर सकता है लेकिन अंगों के खरीद फरोक्त का कोई कारोबार ना हो, इसके लिए बड़े कानूनी नियम है कोई व्यक्ति अपने माता-पिता, भाई-बहन, पती-पत्नी, बच्चे, ग्रांट-पेरेंस, ग्रांट-चिल्रन को आसानी से अपने अंग डोनेट कर सकते हैं लेकिन दूर के रिष्टदार, दोस्त और अंजान लोगों को अगर मानूई आधार पर कोई अंग डोनेट करना हो, तो इसके लिए कड़े कानूनी नियमों से गुजरना पड़ता है जिसे कैंसर, डाइबेटीज, जैसी घातक बिमारी नहीं है, वो व्यक्ति अंगदान कर सकता है कैंसर और HIV से पीड़त व्यक्ति, सेपसिस या इंट्रवीनिस दवाओं का इस्तिमाल करने वाले अंगदान नहीं कर सकते ग्लोबल लेवल पर देखें, तो भारत में अंगदान का चलन बेहद कम है फ्रांस में जहां हर दसला की आवादी पर पचास लोग अंगदान करते हैं तो क्रोएशिया में या आकड़ा 35 और अमेरिका में 37 का है लेकिन भारत में ये आकड़ा महस आधे के आसपास है अंगदान के लिए आवेदन करना बेहदासान है इसके लिए www.organindia.org पर अपलाए करना होता है रिजिस्ट्रेशन होते ही संस्तान की ओर से यूनीक नंबर के साथ एक डोनर कार्ड भेजा जाता है कार्ड की फॉर्मालिटीज पूरी करने के बाद डोनर नाशनल ओर्गन एंड टिशू ट्रांस्प्लांट ओर्गनाइजेशन यानि न ओ टी टी ओ में रिजिस्टर हो जाता है यानि डोनर के अंग उसके मरने के बाद भी उसकी मौजूदगी का एहसास कराते हैं यूरो रिपोर्ट जी वीडिया रूस यूकरेन युद्ध का आज 122 वा दिन है रूस के बम लगातार यूकरेन के शहरों को तबाह कर रहे हैं खारकीव हो या दोनेक्स रूस के हमले लगातार जारी हैं और पूर्वी यूकरेन से आरही कुछ तस्वीरे ये बता रही हैं कि रूस यूकरेन पर किसी तरह का रहम नहीं दिखाने वाला है यूकरेन पर रूस का गुस्ता कम होने का नाम ही नहीं ले रहा खारकीव से दोने स्टक युक्रेन के शहर खंडर बनते जा रहे हैं युक्रेन के दूसरे सबसे बड़े शहर खारकीव का हाल अब ऐसा हो गया है कि उसे पहचानना भी मुश्किल है जंग के पहले दिन से ही खारकीव रूस के निशाने पर रहा है सैने ठीकानों के साथ साथ रूस खारकीव के रहाशी इलागों को भी अपना निशाना बना रहा है खारकीव पर रूस के कहर का एक ताजा सबूत ये बम है 500 किलो के वजन का ये बम 19 मार्च से इस अपार्टमेंट की छट पर पड़ा हुआ है आपातकालिन सेवाउ से जुड़ी टीम ने गुरुवार कोई से अपार्टमेंट की छट से हटा दिया टीम ने बताया कि जिस समय ये बम इस अपार्टमेंट पर गिरा था अगर इसमें धमाका होता तो ये पूरा ब्लॉक तभाह हो जाता लेकिन ये बम फटा ही नहीं और बाद में इसका फ्यूज भी निकाल दिया गया तीन महीने बाद अब जाकर इस बम को यहां से हटाया जा रहा है इस बम के साइस से ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रूस यूकरेन पर हमले को लेकर किसी भी तरह रियात नहीं दे रहा गुरुवार को जहां एक तरह इस बम को निकाला चा रहा था तो वही खारकिव के एक अलग कोने में रूस ने क्रूज मिसाइल से रिहाईशी इलाकों पर हमला कर दिया इन क्रूज मिसाइलों के हमले में एक कॉलिज पूरी तरह ध्वस्त हो गया गनीमत ये रही कि युद्ध के कारण कॉलिज बंध था और इसी वज़ा से यहां जानमाल का कोई नुक्सान नहीं हुआ खारकिव के ही साथ-साथ रूस ने गुरुवार को दोनेस के रिहाईशी इलाकों पर भी बंबारी की हालकि इस हमले से पहले ही सायरन बज गए और लोग बंकरों में छिप गए बीते चार महीनों से चल रहे इस युद में युक्रेंग के लोगों की जिन्दगी बरबाद हो गई है ब्यूर रिपोर्ट, जी मीडिया अब आपको लंदन के हीत्रो एरपोर्ट का एक वीडियो दिखाते हैं जो इन दुनों सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है ये वीडियो बता रहा है कि ब्रिटन के एरपोर्ट करमचारियों की कमी से जूज रहे हैं लेकिन कहानी सिर्फ बृतिन के एरपोर्ट की नहीं है बलकि यूरप के कई एरपोर्ट में ऐसा ही है। यह है लंडन का हिथरो एरपोर्ट। सामान का अमबार लगा हुआ है। ऐसा लग रहा है जैसे एरपोर्ट पर लगेज को फ्लाइट तक पहुँचाने वाला कोई है ही रही। जहां सक आपकी नजर जाएगी आपको लगेज ही लगेज दिखाई देगा। एरपोर्ट पर जमा इस लगेज की दो कारण हैं। एक कोविट और दूसरा गर्मी की छुट्टियां। दरसल ब्रिटेन में कोरोना के मामली घटने के बाद नियमों में धील दे दी गई है। साथ ही इन दिनों ब्रिटेन में गर्मीयों की छुट्टियां भी आ गई है। ऐसे में कोरोना के कारण घरों में बंद लोग अब बड़ी तादाद में घरों से बाहर छुट्टियों की लिए जा रहे हैं। लेकिन एयरपोर्ट करमचारियों की कमी के कारण इस तरह की मुश्किल आने लगी है। और एयरपोर्ट पर दिख रहा लगेच का ये पहाड इसका छोटा सा उधारन है। कहानी सिर्फ ब्रिटेन तक ही नहीं रुकती। यूरोप के कई एयरपोर्ट इसी तरह की समस्या से जूज रहे हैं। गर्मियों की छुट्टियां और कोविट से मिली राहत के बाद कई लोग अब छुट्टियों के लिए अलग-अलग देशों में जा रहे हैं। और यही वज़ा है कि एयरपोर्ट पर लोगों की भीड जमा होती जा रही है। हालात यह हो गए है कि एयरपोर्ट पर लगेज प्लेन तक पहुचाने वालों की कमी हो गई है। कई एयरपोर्ट पर तो समान ना पहुचने की वज़ा से प्लेन लेट हो रहे हैं। हाल ही में नीजरलैंड की एरलाइन्स के एलेम को यात्रियों से माफी तक मांगनी पड़ गई बीदे एक हफते में 2000 से भी ज्यादा फ्लाइट्स को कैंसिल करना पड़ा जिसमें से अकेले हित्रो एरपोर्ट से ही 376 फ्लाइट्स रद हुई है कई कमपनियों के करमचारियों ने पर्याप्त करमचारी रखने की मांग की है और मांग पूरी ना होने पर हर्ताल करने की धम की दे दी है महमारी के दौरान हजारों पाइलेट, कैबिन, क्र्यू, बैगिज हैंडलर और विमान सेवा से जुड़े कई करमचारियों की छटनी कर दी गई थी लेकिन अब जब हालात वापस से सामाने हुए हैं तो विमान कमपनियों को करमचारियों की भयंकर कमी से जूजना पड़ रहा है ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया नियूस लाइब में फिल हाल यहीं रुकते हैं लेकिन खबरे लगातार जारी हैं आप बने रहे हैं जी बजनेस पार